अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my cooking with APS. आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही ज़बरदस्त और पावरफुल सेहत से भरपूर रेसिपी। इसमें गुड़, चीनी, मिश्री का इस्तेमाल बिल्कुल हम नहीं करने वाले हैं। अगर कोई घर में बीमार हो या कमज़ोर हो या कोई न्यू मदर्स यानी नए नए जो माँ बनी हो तो उसके लिए बहुत ज़बरदस्त रेसिपी है। तो चलिए अब इसे बनाना शुरू करते हैं। तो हमने यहाँ पर एक बर्तन में ले लिया है छुहारे यानी ड्राई डेट्स। तो इसे हमने बड़े साइज़ का लिया है। इसकी कई वैरायटी आती है, मगर जो बड़े साइज़ का हो और बिल्कुल थोड़ा डार्क ब्लैक पर हो वो बेहतर है। मुझे नहीं मिला इसीलिए इस कलर का लिया है। इसे हमने दो से तीन बार पानी से साफ़ कर लिया, उसके बाद इसके बीज हमने निकाल लिया है। अब इसमें हम दूध ऐड करेंगे। मैं यहाँ पर छुहारे डूबने तक दूध ऐड कर रही हूँ, आप देख सकते हैं। तो तकरीबन हमने यहाँ पर तीन पाव दूध ऐड किया है ताकि छुहारे बहुत अच्छे तरीके से फूल जाए। अब इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पर मिक्स कर लिया है और इसे पूरी रात के लिए छोड़ देना है बाहर में, फ्रिज में नहीं रखनी है, बाहर में इसी तरीके से छोड़ दे ढककर। अगर इस तरीके से छुहारे को हम भिगो कर रख देते हैं तो कुकिंग टाइम कम लगता है, यानी कम टाइम में ये halwa तैयार हो जाता है। आपको मैं कल होकर दिखा रही हूँ कि आप देख सकते हो कि ये कितना ज़्यादा सॉफ्ट और कितना ज़्यादा फूल गया है। अब इसे पीसने में हमें बहुत आसानी होगी। तो यहाँ पर एक मिक्सर जार लेना है और जितने छुहारे हैं इसमें डाल लेना है। अगर आपके पास ज़्यादा छुहारे हैं तो फिर दो बार आप पीस लें। छुहारे डालने के बाद इसमें दूध जो बचे हैं वो भी थोड़ा डाल दें ताकि पीसने में आसानी हो। तो हमने यहाँ पर पीस लिया है, आप देख सकते हैं। अगर आपको पीसने में थोड़ी मुश्किल हो रही है तो आप दूध और ऐड करके पीस सकते हैं। आधा किलो छुहारे में हमने एक किलो दूध का इस्तेमाल किया है। तो इसका टेक्सचर देखिए, इसी तरीके से आपको रखना है, बहुत ज़्यादा फाइन पेस्ट नहीं बनाना है। तो अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमने एक पैन ले लिया है और इसमें एक कप घी ऐड किया है। सर्दी की वजह से काफ़ी जमी हुई घी थी। तो मेल्ट होने के बाद इसमें हम जितना भी पेस्ट बना के रखा है छुहारे का, इसमें डाल देना है। हाँ, एक बात का ज़रूर ख्याल रखना है इस पॉइंट पर कि फ्लेम को हाई और फ्लेम को मीडियम नहीं रखना है। इसे हम मीडियम लो फ्लेम पर पका रहे हैं। इससे छुहारे का जो halwa होता है वो काफ़ी मज़ेदार बनकर तैयार होता है। और ये ख्याल रखें कि अगर हाई फ्लेम आपने रखा तो ये जल सकता है। इस पॉइंट पर हमने फ्लेम को लो कर दिया है। जब तक ये पक रहा है तब तक हम आगे का प्रोसेस देख लेते हैं। तो यहाँ पर हमने एक और पैन ले लिया है और इसमें हम देसी घी ऐड करेंगे। इसे हमने दो बड़ा चम्मच लिया है। ये अच्छे से मेल्ट हो जाए तो उसके बाद इसमें ड्राई फ्रूट ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमने 20 से 25 काजू ले लिया है और 15 से 20 बादाम, जिसे दो हिस्से में सिर्फ काटना है, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं काटना है। इस तरीके से अगर आप डालेंगे तो हलवे का टेस्ट थोड़ा अलग होता है और ज़्यादा अच्छा होता है। इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर फ्राई करना है ताकि बहुत अच्छे से ये फ्राई हो जाए। तो आप देख सकते हैं कि इसे हमने बहुत अच्छे तरीके से फ्राई कर लिया है। फ्लेम को ऑफ कर देना है। अब halwa देख लेते हैं। तो ये देखिए, इसे लो फ्लेम पर मैं पका रही थी, चलाते हुए इसे पकाना है और हाई फ्लेम बिल्कुल नहीं रखना है।
जब ये अच्छे तरीके से पक जाता है तो इसका कलर चेंज हो जाता है। आप देख सकते हैं कि कलर चेंज हो चुका है और यहाँ पर आप टच करके देखेंगे तो आपकी उंगली पर पानी नहीं बल्कि घी लगेगी। आप सोच रहे होंगे पानी कहाँ से, पानी तो हमने डाला ही नहीं। मतलब जो छुहारे में नमी होती है, दूध का जो मॉइस्चर होता है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। तो ये तो तैयार हो गया है। हमने जो ड्राई फ्रूट फ्राई किया है उसे इस पॉइंट पर ऐड कर देना है। इस कड़ाके की ठंड में एक बार इसे ज़रूर आप लोग बनाइए और ये बहुत ज़्यादा ताकतवर halwa होता है। अगर किसी को कोई कमज़ोरी लग रही है या कोई बीमार हो या नई माएँ हैं जिन्हें अभी-अभी बच्चे हुए हैं तो इस halwa को ज़रूर आप लोग बनाकर खिलाएं। ये बहुत ज़्यादा ताकतवर halwa है। दस दिन के अंदर ऐसी ताकत आएगी कि ख़ुद को यकीन नहीं होगा कि हमारे अंदर इतनी ताकत कहाँ से आई। ये halwa तैयार हो गया है। हमने यहाँ पर फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है। इसे आप लोग एक बार बनाइए और पंद्रह से बीस दिनों के लिए फ्रिज में स्टोर करके खा सकते हैं। लेकिन हाँ, ये बहुत ज़्यादा गर्म होता है तो अगर नॉर्मल आदमी इसे खा रहे हैं तो इसके बाद एक गिलास गाय का दूध पी लें तो इससे कोई नुकसान नहीं होगा। ज़बरदस्त chuharekehalwa बनकर रेडी हो चुका है। Thanks for watching. फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अभी के लिए लेती हूँ इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।